ये हम लेकर आए हैं आपके लिए DLF फेस्ट्री सिरिस रोड 23 नंबर 40 ये इसका फ्लोर देखिए ये हमारा बोटोजीनो इटालियन है जो ये लगा हुआ है पैटरन देखिए इस पे कितना खुबसूरत है ये पैटरन डिजाइनिंग ये हमने एंटरेंज पे दिया है थोड़ा सा एंटरेंज को इन्हांस करने के लिए ये हमारा है ड्रोइंग रोम ये वाल पर हमने वीनियर लगा के इस पे मैट पॉलिस की है ये लकड़ी का हमारा वुड़ वर्क है कितना अच्छा हो रहा है ये ये मैट पॉलिस की है इस पे सब पे ये डिजाइन देखे कितना अच्छा है ये पार्टिशन टाइप का वाल पर देखे मोल्डिंग से डिजाइन बनाया है काफी अच्छा लग रहा है सुन्दर लग रहा है ये ये जूमर की लुक तो देखते ही काफी बहतरीन लग रही है लाइटिंग देखे आप ये दो जूमर दिये हैं हमने लाइटिंग देखिए डिजाइन देखिए वाल पर क्या डिजाइन कितना बहतर लग रहा है ये ड्राइंग रूम के साथ एक बैडरूम दे दिया हमने ये बैडरूम है सिंपल विल्कुल वाइट कलर वैलवेट टच्छ पर वोई बोटोचीनो इटालियन ये इसी के साथ एक पोडर टोयलेट कोई गैस्ट वगरा आए उनको यूज़ करने के लिए ये पोडर टोयलेट यहां से ये बेस्मेंट में स्टेर केस वुडन स्टेर केस दिया है काफी अच्छी लकड़ी यूज़ की है इसमें हमने और इस पर भी मैट पोलिस और जो ये वाल है इस पर ये टाइल डिजाइनिंग टाइल लगा दी और इदर आएंगे तो हम ये हमारा किचन होगा काफी कुपसूरत किचन है ये आप देखे इसको मोडूलर किचन ये फिरिज एरिया है ये ये सामने अपना चिमनी होब सिंक गीजर लाइटिंग के लिए डिजाइन लाइटिंग डिजाइन इसके बार निकलते ही अपना ये एक मंदिर के लिए स्पेस है ये पूजा करने के लिए अपने लिए मंदिर बनाई ये अपना हा गया पुरा डिनिंग एरिया डिनिंग एरिये में भी काफी वुडन का काम है मैट पोलिस में मैट फिनिश डिनिंग एरिये के बाद ये आ गया हमारा बैडरूम खुबसूरत डिजाइन प्योपी फॉल से लिंग का इसमें लाइटिंग, कोब लाइट फैन विंडो काफी अच्छा स्वेश है बेडरूम का अटेच बात्रूम काफी सुन्दर है ये सावर एरिया ये इसका वाट डोब है साइड में और ये हमारा डाइनिंग एरिये के साथ लगते ही मास्टर बेडरूम लुक देखिए दोस्तो वाल पर डिजाइन यहाँ पर अपना सामने बैड आ जाएगा बैड के दोनों तरफ साइड टेबल इलेक्रिकल पॉइंट बड़िया फोल्ट सिलिंग एसी वाल पर हमारा हुई वैलवेट टच पेंट सिंपल वाइड कलर इटालियन फ्लोरिंग और ये देखिए वाल को एक हाइलाइट करने के लिए पीवीसी पैनलिंग अटेज बात्रूम ये वाड़ोब आ गया ड्रेसिंग एरिया एरिया देखिए ये इसका बात्रूम इसका बात्रूम